Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है phytogeography, that is पादप भूगोल। यह आपके सिलेबस में यूनिट फाइव का एक टॉपिक है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके बारे में, लाइक what is it, इसकी क्या डेफिनेशन है और इसके क्या प्रिंसिपल्स हैं। So let's start it. Phytogeography, phyto जैसा आपको पता है प्लांट्स, एंड जियोग्राफी मीन्स भूगोल। तो जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, इसमें हम पौधों के भौगोलिक स्थिति, मतलब यदि ज्योग्राफिकल एरिया में प्लांट्स किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होते हैं और उस डिस्ट्रीब्यूशन का क्या रीज़न है, वो जो सारे ब्रांचेस, वो जो सारे रीजंस हैं या क्या क्राइटेरिया है, उसको हम phytogeography के अंदर स्टडी करते हैं। So let's start it. Phytogeography और plant geography is the study of origin, environmental relations and global distribution of plants both in time and space. मतलब समय तथा समय तथा स्थान के संदर्भ में भूतल पर, मतलब ज़मीन पर पादप जातियों के वितरण के अध्ययन को हम पादप भूगोल कहते हैं। मतलब with reference to the time and स्थान, मतलब उसकी क्या लोकेशन है, उसके उसको यदि हम कंसीडर करें तो पृथ्वी पर जो भी मतलब लैंड पोर्शन है उसमें जो प्लांट की जातियों का वितरण है वो पूरा अध्ययन हम phytogeography के अध्ययन के अंतर्गत करते हैं। गुड गुड 1964 के अनुसार पादपों के वर्तमान तथा अतीत, मतलब पास्ट एंड एंड प्रेजेंट के स्थानिक संबंधों, that is spatial relationship, कि उनके स्थान में क्या रिलेशनशिप है, के अध्ययन को पादप भूगोल कहते हैं। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है पृथ्वी पर पाए जाने वाली विभिन्न विभिन्न जातियों का रिकॉर्ड तैयार करना और यथासंभव, मतलब जहाँ तक पॉसिबल हो सके उनके पैटर्न को स्पष्ट करना या उनके पैटर्न को एक्सप्लेन करना कि ये जातियाँ किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड हैं और उसका रीज़न क्या है। Okay, it has two basic aspects, historical and ecological aspect. Historical aspect of phytogeography deals with the distribution of plants in the past and also with their evolution and dispersal in course of time, extinct plants and also the pattern of distribution of the extinct flora. That is, इस जो हिस्टोरी जो ऐतिहासिक पादप भूगोल है, that is historical plant geography है, इसके अंतर्गत पादपों का जो distribution of distribution of plants है इन पास्ट, मतलब जो भूतकाल में उनका डिस्ट्रीब्यूशन है और वो जो जो भी विभिन्न टैक्सा हैं उनका जो फाइलोजेनिक हिस्ट्री है, that is जातिवृत्त इतिहास है उनका, उसका अध्ययन, वर्गकों का प्रकीर्णन, that is उनका डिस्पर्सल, माइग्रेशन तथा उन संभावित ऐतिहासिक कारकों का अध्ययन किया जाता है जो पादपों के वर्तमान वितरण प्रारूप के लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। That is at present जो सिचुएशन है, एट प्रेजेंट जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो प्लांट्स की, वो किस पर बेस्ड है, उनके हिस्टोरिकल, उम, प्लांट ज्योग्राफी पे बेस्ड है। तो हम उन सारे फैक्टर्स को स्टडी करते हैं हिस्टो-, हिस्टोरिक, अ, हिस्टोरिकल प्लांट ज्योग्राफी के अंतर्गत। पादप वितरण में मानव स्वयं सर्वाधिक प्रभावी कारक है। मानव द्वारा उपयोगी पादप जातियों का डोमेस्टिकेशन या हानिकारक जातियों का इरेडिकेशन विशाल पैमाने पर किया गया है। मतलब ह्यूमन बींग्स ने क्या किया है, जो उनके हाँ यूज़फुल चीज़ें थी उनको तो, अ, उनका क्या किया गया, उसका डोमेस्टिकेशन किया गया है, उसको, अ, उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसका यूज़ किया गया है, और जो आप जातियाँ उनके लिए हानिकारक थी उनको इरेडिकेट कर दिया, that means उनका उन्मूलन कर दिया है। अतः पादप तथा जंतु जातियों की अतीतकालिक विकिरण, विन-, अतीतकालिक वितरण को जानने के लिए मानव के इतिहास का अध्ययन भी नितांत आवश्यक है। तो ये इसको हम, ये हम है हिस्टोलॉजिकल phytogeography के अंतर्गत इसको हम स्टडी करते हैं। नेक्स्ट है इकोलॉजिकल एस्पेक्ट। इसके अंदर हम क्या स्टडी करते हैं, ecological aspect of phytogeography is concerned with the geographical distribution of plants in relation to environment and other ecological factors. मतलब प्लांट्स का डिस्ट्रीब्यूशन इकोलॉजी के आधार पर, कौन इकोलॉजिकल फैक्टर्स, जैसे आप पूरा आपने इकोलॉजी पढ़ी लिए तो आपको पता है what are ecological factors, क्या क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, उसके आधार पर एनवायरमेंटल कंडीशंस के आधार पर प्लांट्स का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हुआ है उसको हम इकोलॉजिकल एस्पेक्ट में स्टडी करते हैं। मेजर डिवीजन्स ऑफ phytogeography, क्या क्या डिवीजन्स हैं उसके? टू मेजर डिवीजन्स हैं। पहला है डिस्क्रिप्टिव और स्टैटिक phytogeography. डिस्क्रिप्टिव और स्टैटिक मीन्स वर्ण, अ, वर्णनात्मक, वर्णनात्मक और स्थैतिक पादप भूगोल, और दूसरा है इंटरप्रिटिव और डायनामिक phytogeography. इंटरप्रिटिव मीन्स व्याख्यात्मक या विश्लेषणात्मक या गतिक, अ, गतिक पादप भूगोल, that is dynamic गतिक पादप भूगोल। ओके, सो डिस्क्रिप्टिव और स्टैटिक phytogeography के अंदर हम, अ, क्या पढ़ेंगे? This deals with the actual description of floristic और वेजिटेशन, अ, फ्लोरिस्टिक और vegetational groups found in different parts of the world. इसके अंदर हम एक्चुअल डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं फ्लोरिस्टिक और वेजिटेशनल ग्रुप्स का, जो कि डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में एक्चुअल प्रेजेंट हैं। Early plant geographers describe floras and attempted to divide earth into floristic and botanical zones. Okay, सो, इसके अंतर्गत विश्व के विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों में पाए जाने वाले पादप जात मतलब फ्लोरा के वास्तविक वितरण का अध्ययन किया जाता है और इस शाखा के अंतर्गत अमुक देश के भिन्न भिन्न जलवायु क्षेत्रों का विश्लेषण तथा उसमें उपस्थित विभिन्न पादप समुदायों का भौगोलिक वितरण का अध्ययन सम्मिलित किया जाता है। तो एक्चुअल पोजीशन क्या है प्लांट्स की और एक्चुअली अलग-अलग देशों के अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस में कौन-कौन से प्लांट्स प्रेजेंट है उनको हम स्टडी करते हैं। डिस्क्रिप्टिव और स्टैटिक पादप भूगोल में पादप समुदायों के वर्तमान वितरण के अध्ययन के अतिरिक्त उनके प्लांट कंपोजिशन की समानताओं के आधार पर स्थापित पादपीय प्रांतों और पादपीय मंडलों that is floristic provinces and floristic regions का भी अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है इंटरप्रिटिव और dynamic phytogeography. This deals with the dynamics of migration and evolution of plants and floras. It explains the reasons for varied distribution of plant species in different parts of the world. It is borderline science involving synthesis and integration of data and concepts from several specialized disciplines like ecology, physiology, genetics, taxonomy, evolution, paleo, uh, paleo, paleontology and geology. Good 1931 and Mason 1936, Kane 1944 and some others have pointed out the factors involved in the distribution of plants. यदि हम इसको हिंदी में समझने की कोशिश करें तो इस शाखा के अंतर्गत अमुक भौगोलिक क्षेत्र में पादपों के वितरण के कारणों का विश्लेषण तथा उनके पर्यावरणीय कारकों के साथ व्याख्या की जाती है। फॉर एग्जाम्पल, यदि अध्ययन कोई भी आपने अध्ययन क्षेत्र लिया है जिसका कि आप स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें उपस्थित वनस्पति वहाँ कैसे और क्यों विकसित हुई, ओके, कि वहाँ पर जो वनस्पति प्रेजेंट है उसके पीछे रीज़न क्या है, वो कैसे और क्यों विकसित हुई, उस वनस्पति का विकास व वर्तमान वितरण वहाँ कैसे हुआ, मतलब धीरे धीरे पिछले हिस्ट्री से हम जाने कि वो धीरे धीरे उसका विकास किस, किस कहाँ से वो माइग्रेट हुई, फिर किस तरह से वो एस्टेब्लिश हुई और एट प्रेजेंट उसका वितरण किस तरह से हुआ, आदि प्रश्नों का अध्ययन हम इस ब्रांच के अंदर करते हैं। दैट इज इंटर इंटरप्रिटिव और एनालिटिकल या डायनामिक phytogeography की ब्रांच में हम इन कारणों का अध्ययन करते हैं। उक्त प्रश्नों के विश्लेषण से पादप भूगोल के आवश्यक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया जा सकता है। इस प्रकार इस प्रकार इस शाखा का विषय क्या है, डायनामिक है। डायनामिक मतलब गतिक है कि वो किस तरह से ये धीरे किस तरह से इसका इवोल्यूशन हुआ उस स्पीशीज का उस पर्टिकुलर एरिया के अंतर्गत।
जो कुछ, अ, ऑथर्स हैं या कुछ साइंटिस्ट हैं वो इस ब्रांच को अगेन दो पार्ट्स में उन्होंने डिवाइड किया है। पहला है फ्लोरिस्टिक phytogeography that is पादपी पादप भूगोल, और दूसरा वेजिटेशनल phytogeography that is वानस्पतिक पादप भूगोल। फ्लोरिस्टिक phytogeography क्या है? यह शाखा पादपों के वर्गीकरण से संबंधित है। इसके अंतर्गत किसी चयनित क्षेत्र की पादप जातियों that is plant species या उपजातियां that is sub species, किस्मों मतलब वैरायटीज तथा कुलों के वितरण से संबंधित पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। साथ ही तत्संबंधी जातियों के ऐतिहासिक अथवा अतीतकालिक वितरण की व्याख्या भी की जाती है। और जबकि वेजिटेशनल, अ, phytogeography के अंतर्गत हम इस शाखा के अंतर्गत जो प्लांट कम्युनिटीज़ हैं उनका पारिस्थितिकी आधार या इकोलॉजिकल फैक्टर्स के आधार पर वितरण का अध्ययन किया जाता है। तो जो आपकी इंटरप्रेटिव और एनालिटिकल phytogeography है उसको हम दो हेड्स के अंदर स्टडी करते हैं, floristic geography and vegetational, floristic phytogeography and vegetational phytogeography, that is पादपी पादप भूगोल और वानस्पतिक पादप भूगोल। Lawrence 1951 has suggested the following 13 modern principles of phytogeography which are classified into 4 groups. अब हम ये देखेंगे कि phytogeography के क्या प्रिंसिपल्स हैं, क्या सिद्धांत हैं। तो इस, ये सिद्धांत 1951 में लॉरेंस ने हमें बताए और उन्होंने उन जो भी प्रिंसिपल्स थे उसको उन्होंने चार ग्रुप्स के अंदर, अ, बांट दिया जिससे कि हम उनको इजीली एक्सप्लेन कर सके। तो पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल्स कंसर्निंग एनवायरनमेंट, मतलब, अ, इसके अंदर एनवायरनमेंट के सिद्धांत के आधार पर, that is then, then second is principles concerning plant responses. अब प्लांट का क्या रेस्पॉन्स है उसके आधार पर। Third principle concerning the migration of floras and climaxes. Floras आपको पता है, क्लाइमैक्सेस आपको पता है, ओके, तो उनके माइग्रेशन के आधार पर। Then principle concerning the perpetuation and evolution of floras and climaxes. तो ये चारों प्रिंसिपल्स के अंदर हम देखते हैं क्या-क्या चीज़ें इसको हम इसके अंदर इंक्लूड करते हैं। तो पहला हम, अ, प्रिंसिपल स्टडी करते हैं principles concerning the environment. The distribution of plants is primarily controlled by the climatic conditions. अभी तक आप इकोलॉजी, मतलब 4 यूनिट तक आपको डिफरेंट जो टर्म्स हैं वो पता हो, हो गई होंगी आपको, और पता होगा क्या-क्या इकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो कि प्लांट्स और एनवायरनमेंट के बीच में कनेक्शन किस तरह से होता है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट्स आपको, अ, बेसिकली बेसिक चीज़ है ये कि ये क्लाइमेट्स कंट्रोल, क्लाइमेटिक कंडीशंस उसको कंट्रोल करती हैं। There has been variation in climate during geological history in the past which affected migration of plants.
The relations between land masses and seas have varied in the past. The large land masses split up to form new land masses or continents which separated and reoriented. तो पहले के टाइम पर जो सी था और लैंड था उनके अंदर वो आज के आज के टाइम पर जो सी और लैंड की पोजीशन है वो पहले नहीं थी। तो इससे क्या हो गया, ये रीओरिएंटेशन हो गया सबका कॉन्टिनेंट्स का। मतलब पहले जो जो भी एक कॉन्टिनेंट्स आप देख रहे हैं थोड़े पास पास थे, अब इनके बीच में क्या है, ये सारे सी है प्रेजेंट है उसके अंदर। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका एक पिक्चर शेयर करूंगी। Land bridges between uh, continents acted as probable routes for migration of plants and animal species. The land bridges become submerged in sea with the passage of time. तो जो लैंड स्पेस थी या जो लैंड एरिया था वो सबमर्ज्ड हो गया सी के अंदर। जैसे मतलब अब अभी जो एट प्रेजेंट आप देख रहे हैं तो वहाँ पे पहले लैंड थी, okay. And the possibility for migration of plants and animals from one continent to another disappeared forever. तो इससे क्या हो गया, जब वो सबमर्ज्ड हो गया लैंड, तो जो माइग्रेशन एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में जाने के लिए जो माइग्रेशन था प्लांट्स का वो स्टॉप हो गया, वो डिसअपियर हो गया। तो अब हम इसलिए ये एक चीज़ है कि एक कॉन्टिनेंट का प्लांट दूसरे कॉन्टिनेंट पे कई बार आपको प्रेजेंट नहीं दिखेगा। Soil conditions on plains and mountains of different land masses show secondary control on distribution of vegetation. मतलब सॉइल कंडीशंस भी डिफरेंट होती हैं। Halophytes, psammophytes, calcicoles, calciforbs etcetera have developed because of the edaphic conditions. Edaphic means जो भी सॉइल फैक्टर्स हैं या जो मृदा की कंडीशंस अलग-अलग होने के कारण प्लांट्स का डिस्ट्रीब्यूशन भी अलग-अलग होता है। Biotic factors also play important role in distribution and establishment of plant species. Then the environment in is holocentric, that is all environmental factors have combined effect on the vegetation of a place. तो पूरा का पूरा जो होल एनवायरनमेंट फैक्टर है वो डिसाइड करता है या वो एक मेजर फैक्टर है एक जगह की वेजिटेशन किस तरह की होगी उसके बारे में। मतलब it includes all soil factors, biotic factors, climatic factors, all factors जो कि हम पढ़ते आ रहे हैं। Now the second principle is principle concerning plant response. अब पहला तो हमने क्या पढ़ा, एनवायरनमेंट। अब आप यदि उस एनवायरनमेंट में प्लांट का क्या रेस्पॉन्स होता है। Range of distribution of plants is limited by their tolerance. Each plant species has a range of climatic and edaphic conditions. Therefore, tolerance of a large taxon is the sum of tolerances of its constituent species. तो वो प्लांट कितना टॉलरेट कर सकते हैं उस कंडीशंस में, उसी हिसाब से उनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है। Tolerances have a genetic basis. The response of plants to environment is governed by their genetic makeup. The response of plants to environment, तो ये जो टॉलरेंस है वो क्या है, एक जेनेटिक फैक्टर है। और प्लांट्स एनवायरनमेंट को किस तरह से रिपोर्ट, रिपोर्ट करेंगे, किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे, वो किस पर, ये कौन गवर्न करता है, उनका जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन या उनका जेनेटिक मेकअप डिसाइड करता है। Many of the crops through breeding and genetic changes have been made to grow in wider range of environmental conditions. In nature, hybrid plants have been found to have wider range of tolerances than their parents. तो जो भी ब्रीडिंग कुछ चेंजेस करके, इंटरब्रीडिंग करके कुछ ऐसे प्लांट्स जो हाइब्रिड प्लांट्स हैं वो वाइड रेंज ऑफ, uh, कंडीशंस के अंदर उनको हम ग्रो कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो उनमें हमने कुछ जेनेटिक चेंजेस कर दिए हैं। Different ontogenic phases have different tolerances. Different developmental stages of plants show different degree of tolerances. As for example, seeds and mature plants are more tolerant to temperature and moisture variations than their seedlings. Because seedlings क्या हैं, वो क्या हैं, थोड़े नाजुक हैं, थोड़े और उस टेंडर हैं, और इस हिसाब से सीड्स और जो मैच्योर प्लांट्स हैं वो ज़्यादा टॉलरेट, टॉलरेंस होती है उनके अंदर as compare to the seedlings. Then the third principle is it is concerned with the migration of floras and climaxes. <clears throat> Large scale migration have taken place. The fossil and paleological, uh, evidences reveal that large scale migration of plants and animals have taken place during Mesozoic era and tertiary periods. तो जो migration of plants और animals का हुआ वो बहुत ज़्यादा हुआ पिछले, मतलब यदि हम past में जाएं तो। Migration resulted from transport and establishment. In the process of migration, plants are dispersed to new habitats through their propagules such as spores, seeds, bulbs, etc. मतलब जब माइग्रेट हुए प्लांट्स तो अपने प्रोपाग्यूल से, लाइक स्पोर से या सीड से या बल्बिल से, वो क्या हो गए, नई जगह पर वो डिस्ट्रीब्यूट हो गए, फैल गए। And there they established if the environmental conditions are favourable. और वो जो प्रोपाग्यूल्स या स्पोर्स जो कि माइग्रेट हुए, यदि उनको कंडीशंस फेवरेबल मिल गई तो वो उस नई जगह पर एस्टेब्लिश हो गए। Plants grow and reproduce there and progeny perpetuate through ecological adjustment. और इस तरह से जो माइग्रेट हुई थी species from one place to another, वो वहाँ पर एस्टेब्लिश हो गई नए एनवायरमेंटल कंडीशंस के अंदर। तो इसमें आप देख सकते हैं डायग्राम में कि अब शुरू में किस तरह से कंडीशंस थी, यहाँ पे आप सैंड मतलब बिल्कुल ड्राई है और धीरे धीरे ये क्या हो गया, पूरा ग्रीन एरिया डेवलप हो गया। Now, uh, the fourth principle concerning the perpetuation and evolution of floras and climaxes. Perpetuation depends first upon migration and secondly upon the ability of a species to transmit the favorable variation to the progenies. Okay, तो ये किस पे डिपेंड करता है? पहला तो माइग्रेशन पे डिपेंड करता है और secondly upon the ability of species to transmit the favourable variation to the progenies. जो नेक्स्ट उनकी प्रोजेनी है उनमें वो किस तरह से जो वेरिएशंस हैं वो पास होते हैं। From one generation, suppose one generation establish हो गई तो नेक्स्ट जनरेशन एस्टेब्लिश होएगी या नहीं, because it is a genetic factor.
Then evolution of floras and climaxes depends upon migration, evolution of species and environmental selection. Thank you so much. तो ये बेसिक हमने आज जाना कि phytogeography होती क्या है और क्यों हम इसको स्टडी करते हैं, कौन-कौन सी इसकी ब्रांचेज हैं और कौन से इसके प्रिंसिपल हैं। Okay, thank you so much.